गोबर में आग लगी हुई थी तो वो बची हुई थी, तो वो सुलग गई होगी रात में ग्यारह बारह बजे। तो एक बजे गांव में कोई मामा लोग बाहर आए होंगे तो उन्होंने कहा कि यहाँ आग लगी हुई थी। तो किसको देख रही माँ, क्या देखो नहीं?
दीक्षा से जाना तो कोई
अच्छा, तो गांव में कोई लोग आ रखे थे, अपने मेत मायके बोल सकते हैं, तो वो जा रहे हैं दिना दिनी, मतलब ऐसा परिवर्तन हो गया है कल परसों से, ऐसा ही हो रखा है मौसम। बाकी अभी माँ भी जा रही शायद खेतों की ओर, तो उसमें मुर्गा मारा जाएगा। तो अभी जंगल की ओर मैं पानी का गैलन ले जा रहा हूँ, उसको आगे पे जाएंगे और वहीं पे मुर्गा मारेंगे। तो तब तक मैं यहाँ पे चूल्हा लगाता हूँ और यहाँ पे हमारी रोटी बनेगी और मुर्गा बनेगा। बाकी चारों ओर बादल और कोहरा नज़र आ रहा है सिर्फ, ये देखो भाई। तो ऐसा मौसम हो रखा भाई आज का, सबसे अलग मौसम। तो भाई कल रात ये कांड होने वाला था, सुबह हमें सिर्फ ये जला हुआ नज़र आना था भाई, यहाँ पे कुछ भी नज़र नहीं आने वाला था, बस यहाँ पे ये जला हुआ नज़र आना था भाई कल रात। तो हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, प्रणाम, स्वागत है आपका मेरे एक और नए वीडियो में, एक और नए शानदार ब्लॉग में, Uttarakhand केदार घाटी के इन खूबसूरत से पहाड़ों से। बाकी दोस्तों अभी सुबह की करीबन बारह बजने वाली है, मतलब दोपहर की बारह बजने वाली है और मेरे ब्लॉग की शुरुआत भी हो चुकी है। बाकी दोस्तों आज के मौसम की बात करूँ तो आज का मौसम ये देखो भाई, सबसे अलग मौसम लग रहा है। ये देखो चारों ओर ऐसी धुंध पड़ी हुई है पूरी, ऐसे लग रही है कि जैसे पूरा चारों ओर जैसे आग लगी होगी, तो ऐसा मौसम बन रखा भाई। ये देखो कोई भी व्यू नज़र नहीं आ रहा है, बाकी चारों ओर बादल और कोहरा नज़र आ रहा है सिर्फ, ये देखो भाई। तो ऐसा मौसम हो रखा भाई आज का, सबसे अलग मौसम। तो पता नहीं भाई इस साल क्या हो रहा है ऐसा, चारों ओर धुंध टाइप की नज़र आ रही है और मौसम पूरा परिवर्तन हो रखा है। तो चलिए दोस्तों करते हैं आज के ब्लॉग की शुरुआत। तो दोस्तों अभी मैं जा रहा हूँ जंगल की ओर पानी का गिलन लेके। तो जंगल में पानी का गिलन इसलिए ले जा रहा हूँ क्योंकि हमारे बगल पड़ोस पे एक सिस्टर है, तो उस पर मतलब छौल लग गया था, तो उसमें आज पूजा ही है, पूजे बोलते हैं हमारे यहाँ, तो उसमें मुर्गा मारा जाएगा। तो अभी जंगल की ओर मैं पानी का गैलन ले जा रहा हूँ, तो मुर्गा बनाने के लिए पानी की ज़रूरत है, तो ये बीस पच्चीस लीटर का पानी का गैलन लेके जा रहा हूँ। बाकी होता है ना पहाड़ों में, मतलब किसी पे छौल लग जाता है तो उसमें मतलब बड़देव पूजने पड़ते हैं, तो उसमें मुर्गा मारना पड़ता है। तो उसी पर्पज़ से मैं भी जंगल जा रहा हूँ शामिल होने के लिए। बाकी एक साथ में पानी का गिलन भी ले जा रहा हूँ। बाकी एक दो आगे चले गए हैं, तीन आदमी हैं हम छोल में, मामा लोग हैं तीनों के दोनों, और मैं हूँ एक। बाकी चलते हैं फटाफट से। और चढ़ाई देख सकते हैं आप लोग, ऊपर धार में मैं भी पहुँच चुका हूँ। तो यहाँ का नाम है बेलपधार, तो यहाँ पे वन देवता रहते हैं, बड़देव देवता। तो चलते हैं फटाफट से पानी का गिलन लेके। तो जय हो वन देवता हूँ, जय हो तुंगेश्वर महाराज, जय हो कुमार कार्तिकेय। तो चलते हैं, इस साइड चलना है मुझे।
फटाफट से पानी का गिलान लेके चलता हूँ आगे। तो मामा लोग तो आगे चले गए हैं, बाकी मैं अब जा रहा हूँ पानी का गिलान लेके। और यहाँ से नीचे तल्ला नागपुर क्षेत्र कुछ ऐसा दिखता है, ये देखो चारों ओर धुंध पड़ी हुई है, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ सामने ये पूरी तल्ला नागपुर घाटी है। तो फटाफट से चलता हूँ अब मैं भी बेलपधार में। तो यहाँ आगे पे ग्राउंड है, तो वहीं पे मुर्गा मारा जाएगा और वहीं पे पुजाई होगी, जो आज की पुजाई है तो वहीं पे होगी। फटाफट से चलता हूँ पानी का गेलन लेके। तो अभी मैं पानी का गेलन लेके यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। बाकी यहाँ पे सामान भी ला दिया है मामा लोगों ने, बाकी वो लोग जा रखे हैं आगे, जो छोल का सामान होता है तो उसको आगे पे जाएंगे और वहीं पे मुर्गा मारेंगे। तो तब तक मैं यहाँ पे चूल्हा लगाता हूँ और यहाँ पे हमारी रोटी बनेगी और मुर्गा बनेगा। तो वो लोग तो जा रखे आगे, तब तक मैं यहाँ पे चूल्हा चूल्हा और लकड़ियों की व्यवस्था करता हूँ। बाकी यहाँ पे ये ग्राउंड है कुछ ऐसा, तो ये बेलपधार है, तो यहाँ का नाम है बेलपधार। बाकी यहाँ पे अभी चूल्हे आग जलाने की मैं तैयारी करता हूँ। बाकी सब कुछ सामान यहाँ पे उपलब्ध है हमारे पास, ला रखे हैं। तवा हो गया और चकला बेलन चुकला बेलन आटा उटा सब कुछ हमारा ला रखे हैं। तो फटाफट से मैं यहाँ पे चूल्हे की तैयारी करता हूँ। तो अभी दोस्तों छोल पूजे खाने के बाद हम घर पे आ चुके हैं और अभी टाइम हो गए हैं तीन बज के चालीस मिनट हो चुकी हैं। तो आते आते उतना ही हुआ, बारह बजे हम यहाँ से गए थे, बाकी अभी चार बजने वाली हैं। और आप लोग मौसम देख सकते हैं आप लोग अभी। तो ये देखो भाई आजकल मौसम ऐसा हो रखा भाई, अचानक से मौसम आजकल कुछ ऐसा हो रखा भाई। ये देखो चारों ओर पूरा मौसम पैक हो रखा है, ये देखो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। ये देखो पूरा वाइट नज़र आ रहा है चारों ओर और अंधेरा नज़र आ रहा है। ये देखो ऊपर ही ऊपर देखो आसमान कैसा हो रखा, पूरे बादल छाए हुए हैं और पूरी धुंध और चारों ओर अंधेरा नज़र आ रहा है। ये देखो सामने हिमालय कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, ये देखो कुछ भी हिमालय नज़र नहीं आ रहा है और मौसम ऐसा ख़राब हो रखा भाई। तो अचानक से मौसम ऐसा परिवर्तन हो गया है, कल परसों से ऐसा ही हो रखा है मौसम। बाकी अभी माँ अभी जा रही शायद खेतों की ओर, तो तब तक मैं चाय बना लेता हूँ मस्त मार के, जब तक माँ आती है। तो देखते हैं आगे उसके बाद क्या काम होता है। तो अभी माँ भी आ चुकी हैं घर पे, बाकी मैंने माँ को चाय दे दी है। तो माँ बैठी हुई हैं चौक के तिरवाल पे। तो किसको देख रही माँ? क्या दिया नहीं?
दीक्षा से जाना तखन कोई बेटी।
अच्छा, तो गांव में कोई लोग आ रखे थे अपने मेत मायके बोल सकते हैं, तो वो जा रहे हैं दिना दिनी, मतलब ऐसे ही आ रखे होंगे, तो आए और जा रहे हैं, क्योंकि अपनी गाड़ी में यही फ़ायदा होता है। तो सड़क यही नीचे पे है, तो यहाँ पे उन लोगों की गाड़ी खड़ी करके बाकी वो लोग अभी निकल रहे हैं, तो उन्हीं को माँ अभी यहाँ से देख रही हैं। बाकी लेते हैं ठंड के मौसम में गर्मा गर्म चाय का आनंद।
पछाडि नि मैं। अँ नान लोला ठिक छ न?
मैं नहीं जा रहे तो ते बटा कुंजे का ये भी वैसे सर से पूछ अरे पूछ हाँ जा लोड़ी जा।
तो शाम की दोस्तों अभी पाँच बज चुकी हैं और अभी मैं आ गया हूँ अपनी गौशाला पे। और यहाँ पे भाई कल रात एक कांड हो गया था भयंकर वाला भाई। यहाँ पे पूरी आग लग चुकी थी तो पूरा गौशाला ने जलना था। और यहाँ पे जो घास वगैरह थी और सूखी लकड़ियाँ थी तो भाई पूरी गौशाला जलनी थी भाई। यहाँ पे देखो पूरा नुकसान होना था। और इस साइड देखो भाई पूरा इधर घास ही घास है और इधर पूरा घास है। तो भाई कल रात ये कांड होने वाला था, सुबह हमें सिर्फ ये जला हुआ नज़र आना था भाई। यहाँ पे कुछ भी नज़र नहीं आने वाला था, बस यहाँ पे ये जला हुआ नज़र आना था भाई कल रात। तो ये कांड होने वाला था भाई कल रात को भयंकर वाला, क्योंकि परसों दीदी आई थी तो दीदी ने यहाँ पे कुछ कबाड़ था तो दीदी ने यहाँ पे आग लगाई होगी और बाद में वो बुझ गई होगी। तो यहाँ पे गोबर था, ये देखो ये गोबर है, तो ये सूखा हुआ है बिल्कुल मिट्टी और की गोबर का, तो इस पर कबाड़ रहा होगा ऊपर से ये, तो दीदी ने जलाया और बुझ गई होगी। तो परसों से और कल रात भाई क्योंकि गोबर थी और गोबर ने आग पकड़ी हुई थी, तो कल रात ग्यारह बारह बजे मतलब तेज़ सी हवाई चली और वो उस कारण उसके अंगारे थे जो गोबर में, जो मतलब गोसू बोलते हैं ना, तो उस टाइप के जो गोबर के जो वो होते हैं ना, तो उस पर आग पकड़ी हुई थी। तो कल रात काफ़ी तेज़ की हवा चली ग्यारह बारह बजे, तो उस कारण वो आग बिल्कुल सुलग गई। तो इस कारण भाई भयंकर वाली आग लग चुकी थी यहाँ पे। और ये देखो भाई यहाँ पे लकड़ियाँ भी जलनी शुरू हो गई थी, ये देखो। तो अगर आग पकड़ती ना भाई लकड़ियों को तो पूरा ये जलना था भाई, ये से लेकर पूरा ये गौशाला का ये, और यहाँ पे घास ऊपर से पूरा घास ही घास है सूखा सूखा, और इस साइड जाती आग तो भाई ये देखो इतना नुकसान होना था यहाँ पे। देखो ये पेड़, ये पेड़ और इतना सारा घास है यहाँ पे सूखा तो पूरा ही देखो भाई यहाँ से आग अगर पकड़ती हुई ना, ये देखो सूखे सूखे पत्ते और पूरा घास है यहाँ दीवार पे, तो पूरे अगर आग इस साइड जाती ना तो पूरा इतना भयंकर वाला नुकसान होना था। तो कल रात भाई ये कांड होने वाला था। तो गांव में कई लोग बोल रहे थे कि हम एक बजे रात बाहर आए थे तो यहाँ पे आग लगी हुई थी। तो ग्यारह बारह बजे तो मैं ही सोया, बारह बजे लगभग मैं सोया। तो उस टाइम पे मैंने देखा था कि बाहर काफ़ी तेज़ की हवाएं चल रही थी, तो उसी कारण ये यहाँ पे जो आग बची हुई थी, जो गोबर में आग लगी हुई थी तो वो बची हुई थी, तो वो सुलग गई होगी रात में ग्यारह बारह बजे। तो एक बजे गांव में कोई मामा लोग बाहर आए होंगे तो उन्होंने कहा कि यहाँ आग लगी हुई थी। तो हमने सोचा कि तुमने मतलब आड़ा उड़ा मतलब कबाड़ जलाया होगा साइड में तो वो जल रहा होगा, तो सुबह बोल लेते वो। तो भाई सुबह में आया जैसे ही सात बजे गौशाला पे, तो मैंने देखा भाई यहाँ से धुआं आ रहा, तो ये धुआं कहाँ से आ रहा भाई। मैं इधर आया इस साइड से, वहाँ से मैं इस साइड आया तो यहाँ पे देखा भाई ये आग लगी हुई है, भयंकर आग लग रही थी उस टाइम भी। तो मैंने देखा भाई साहब इतना भयंकर नुकसान होने वाला था कल रात, तो भाई बाल बाल बच गए।
नहीं तो पूरी गौशाला से लेकर इस साइड पूरा सूखा सूखा घास है भाई, यहाँ से लेकर पूरा जंगल से लेकर जितना हमारा पेड़ पे ये घास लगा रखा है, माँ का जो जंगल से इतनी मेहनत करके जो घास ला रखा है, तो ये पूरा जलना था भाई यहाँ से लेकर पूरा, क्योंकि चारों ओर सूखे सूखे पत्ते हैं और जो दीवार है इस पर पूरा सूखा सूखा घास है और ये यहाँ पे लकड़ियाँ भी हैं सूखी सूखी, तो इन पे भी पूरी इतनी भयंकर आग लगनी थी। और पीछे से भी पूरा सूखा सूखा घास है और यहाँ पे भी लकड़ियाँ हैं जो गौशाला पे अटैच हैं, तो भाई पूरा नुकसान होना था, गौशाला ने भी जलना था भाई, तो काफ़ी सारा नुकसान होने वाला था कल रात। तो पता नहीं किसने बचा दिया, किसी की नज़र लग गई, मतलब यहाँ नीचे पे हमारे कार्तिक स्वामी महाराज है, तो शायद इन्होंने ही यहाँ पे नज़र दी होगी, तो इस कारण यहाँ से जो आग थी वो ऊपर नहीं गई, इस साइड नहीं गई, नहीं तो बहुत ज़्यादा नुकसान होना था। तो कार्तिक स्वामी ने शायद बचा लिया, तो कार्तिक स्वामी का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही कृपा दृष्टि बनाए रखना। बाकी सामने भी क्रौंच पर्वत कार्तिक स्वामी टेम्पल है, बाकी ये हमारे गांव का कार्तिक स्वामी का मंदिर, तो शायद भगवान कार्तिक स्वामी ने ही नज़र लगा ली और बच गए भाई, नहीं तो पूरी गौशाला से लेकर यहाँ पे जितना भी हमारा सूखा घास है तो पूरा नुकसान होना था भाई कल रात। तो सबसे पहले अभी इसको बुझा लेता हूँ, नहीं तो भाई पता चला आज ही रात कांड हो गया। तो मैं पानी लाया हूँ, तो सबसे पहले इसमें पानी डाल देते हैं ऊपर से, नहीं तो ये देखो, ये देखो, ये देखो भाई पूरा, ये देखो अभी भी इसमें इतने भयंकर कोयले हैं, ये देखो आवाज़ सुनाई दे रही होगी ना, ये देखो कोयले बुझने की आवाज़ देखो भाई, ये देखो पूरा सर में घुस गया भाई, ये देखो इतना भयंकर हो रखा भाई, ये देखो भाई पूरा बुझाना पड़ेगा हाथ, नहीं तो आज की रात पता चल रहा आज ही का रात कांड हो गया। तो इसको बुझा लेते हैं पहले भाई मस्त मार के, अभी तो खाली हो गया और ले आता हूँ, उसके बाद फिर डालता हूँ और पूरा बुझा लेता हूँ भाई, नहीं तो पता चला आज तो बच गया, कल तो बच गया और आज की रात नहीं बचने वाला भाई। तो आज सबसे पहले इसको पूरा बुझा लेता हूँ, पानी भर के ले आता हूँ इस गिलान में फिर से और फिर से डालता हूँ। तो यहाँ से ये मेरा भर के रखा हुआ है सिंटेक्स, तो इससे इसको भर लेता हूँ फटाफट से, उसके बाद पूरा उसे फिर से बुझा लेता हूँ। तो धारे से एक गैलन पानी का लेके दोस्तों अभी मैं घर पे आ चुका हूँ। बाकी अभी लाइट भी नहीं है, लाइट चले गई है, तो अभी देख सकते हो आप लोग अंधेरा भी होने ही वाला है। तो अब करते हैं रात के खाने की तैयारी। बाकी माँ भी अभी गौशाला से नहीं आई हैं, जब तक माँ आती है गौशाला से तब तक मैं सब्जी और आटा गूंद के रख लेता हूँ। तो चलिए फटाफट से जब तक लाइट भी आती है।